रिडवलप्मेंट डेंजरस है, इतना रिस्की है और उसका सबसे बड़ा कारण है ये, अमुलबटर, सबसे बड़ा रिस्क है, क्योंकि मैनेजिंग कमिटी वालों को लगता है, बिल्डर को मखन लगाने की ज़रूरत है, बिल्डर के पिछवाडे को चमकाने की जरूरत है, Builders के साथ managing committee वाले अकसर मिले हुए होते हैं या कई बार मिले हुए होते हैं ये तो मैं जरूर कहूंगा हो सकता है कि कुछ cases में वो इमानदार हैं लेकिन कई बार ऐसे होता है कि Builder पहले managing committee वालों के साथ बैठता है setting करके लेके आता है वो लोग Builder को protect करने में लगे रहते हैं उसको introduce करेंगे chairman या secretary खड़ा हो जाएगा और कहेगा देखिए हमारे society में कौन आया है ये है संग्वी साब संग्वी Builder को तो आप जानते ही हो बहुत बड़ा Builder है आप लोग जानते हो तो public में से कोई एक चमचा बोलेगा हाँ गाटको पर में उनका बहुत बड़ा नाम है चूतिया आदमी एक नमबर का वो बेचने निकला है जो उसका है ही नहीं बेगानी शादी में अब्दुला दिवाना ये टाइप के आपको 10 चूतिये मिलेंगे अपने ही सोसाइटी के अंदर से डेड़ शाने लोग बिल्डर की चमकाने बैट जाएगे संगवी साब कौन किसने संगवी साब का नाम नहीं सुना है फिर कोई डेड़ शाना कहेगा रे साब आपका मेरा रोड का प्रोजेक्ट हो गया क्या और अपने संगवी साब एकदम ठाट में हाँ हाँ हो गया हो जाएगा पब्लिक को एक टाइप का इनफिरियोरिटी कॉम्पलेक्स तीन माले चार माले के पांच माले के जो बिल्डिंग्स है छोटे छोटे बोरिविली दैसर जोगेश्वरी मुलूंड छोटे छोटे जो बिल्डिंग्स है जो बने थे 1980s में या 70s में या 90s में वो सारे बिल्डिंग वालों को इनफिरियोरिटी कॉम्पलेक्स जैसे की अपनी बहन को ब्याहने वाले हैं और वो बहन लूली लंगडी भेंगी है यहीं लड़का देखने को आया तो उसकी आरती उतारो भाई वो लड़का हां कह दे किसी तरह से हां कह दे भई हमारी लड़की जो है वो तो जाने वाली नहीं है उसको कुछ आता ही नहीं है और भई हम उसको किसी तरह से ब्याहना चाते हैं उनको क्या लगता है अरे हमारा बिल्डिंग तो गिरने को जा रहा है अभी तीन चार साल में गिर जाएगा ये गिर जाएगा क्यों कि आपका सोसाइटी ने मेंटेन नहीं किया इसलिए गिर जाएगा वो सबसे बड़ा खत्रा तो आपका सोसाइटी है सोसाइटी ने प्लास्टरिं हो जाता है बारिश में लील चड़ जाता है बाहर compound में तो कम से कम यार उसको घिसके निकलवाओ या powder डालके ब्लीच डालके वो तो करो ब्लीच का तो खर्चा करो वो भी नहीं करते हैं कोई गिरेगा कोई फिसलेगा कोई मरेगा किसकी हड़ी तूटेगी उसका भी खयाल नहीं प्लास्टर कहीं पे गिर रहा है किसी के घर पे गिर रहा है कहीं पैसेज में गिर रहा है कहीं टेरेस के पास बड़े बड़े प्लास्टर के गठे गिरते हैं स्वसाइडी का मैनेजिंग कमिटी फुल री डवलप्मेंट के जोन में चली गई है, हमको तो भाई अब रीडवलप्मेंट चाहिए, अभी ये बिल्डिंग पे एक रुप्या खर्चा करने का नहीं है कंजूसी, फुल कंजूसी अब ये लोग इस टाइप के काम करते हैं बिल्डर को बुलाते हैं बिल्डर की चापलूसी बिल्डर के साथ मिली भगत बिल्डर को कोई सवाल करे तो भाई बिल्डर नाराज नहीं होता है, आपकी मैनेजिंग कमिटी वाले नाराज हो जाएगए अरे मैं इतना महनत करके संग्वी साब को लेके आया था, और तुम तुम उसको ऐसा है आड़े तेड़े सवाल करते हो ओ संगी साथ गलत मत मानना हमारे सोसाइटी में बहुत चूतिय लोग रहते हैं वो बात तो सच है तुमारे सोसाइटी में रहते हैं बहुत चूतिय लोग लेकिन जो सवाल करता है वो चूतिया नहीं है बाकी के जो लोग है जो चापलूसी कर रहे और मक्षन मार रहे हैं वो है तुम लोग हो बिल्डर को ठोक बजाके देखने का होता है बिल्डर का चमड़ी उखाड के देखने का होता है यानि आप लोग बिल्डर के तरफ ये चीज मत इस्तमाल करो बटर, बटर मत यूज़ करो, आप लोगों को यूज़ करना चाहिए, क्या मालूम है? यह हाथ घुरा, बिल्डर को ठोक बजा के देखो, कि बिल्डर बना किस चीज़ का है, वो खरे सोने का है, या पीतल का है, या लोहे का है, जंक आया हुआ है, मेरा कहने का मतलब यह, कि उ उसके accounts में strength है की नहीं, उसका balance sheet पूछो, तो by the way, ये संग्वी शब्द में use कर रहा हूँ, नाम एकदम common है, कोई भी गुजराती builder अपने आपको वो नाम से निकाल लेगा, पारेक builder हो सकता है, शा builder हो सकता है, देशाई builder हो सकता है, हो सकता है कि वो गुजराती नहीं भी हो, वो कोई और community का हो, वो मारवाडी हो, वो अगरवाल builder हो सकता है, वो भी नहीं चलो महराश्रियन होगा, जादव builder हो सकता है, कि जादव साब है, तो जादव साब का चमकाएंगे, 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 दस बार उसके सामने, माथा टेक के बोलेंगे, sir, sir, आप है न कुरूपा करके, जैसे भी करके हमारा building अच्छा बना देना हो, प्लीज हाँ, हमारा building अच्छा बना देना, ये ये टाइप की भाषा और ये टाइप की सोच है, ये टाइप की अकल के अंधे managing committee में बैटते हैं, पता नहीं, वो managing committee में बैटने के लिए अकल का अंधा होना ज कोई कुछ नहीं बोलेगा, कोई कुछ नहीं बोलेगा, builder को ठोक बजा के कोई कुछ नहीं पूछेगा, ठोक बजा के सवाल करना होता है, ये भाई, तेरा नाम जादव है ना, तेरा company का नाम जादव and associates है ना, अब ये जादव and associates company, नहीं नहीं हमारा बहुत बड़ा group है, ह संजना येरलाइन्ज संजना एरलाइन्स संजना टेक्स्टाइल्स संजना अरे वैसे तो कारोबार बहुत फैला हुआ है सेम टाइप के ये लोगों के ग्रूप कमपनीज आप देखोगे एक से बढ़कर एक चूतिय बनाने के ग्रूप कमपनीज जादव एग्रोटेक जादव टेक्स्टाइल्स जादव इंफ्राटेक जादव अरे यार कुछ भी पचास कमपनीज होते हैं उनके पास सो काल्ड ग्रूप कमपनीज ऐसे लोगों से बचो वो ग्रूप कमपनीज का इस्तेमाल होता है फंड्स को डाइवर्जन करने के लिए तो ये जादव आईग्रो टेक जादव एग्रिक टेक जादव एंजिनियरिंग बाव बावस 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 प्लीज संभालो इन लोगों से और वो कहते हैं हम आपके लिए एक नया कमपनी को लेंगे हमारे पास बहुत फंड्स हैं हम बहुत एक्सपिरियंस हैं हमारे पचासो कमपनीज हैं और वो भी कहना नहीं पड़ता है वो लोग खुद का नहीं चमकाते हैं मैनेजिंग कमिटी बैठके उनका पिछवड़ा चमकाएगा वो खुद का नहीं चमकाएगा चेर्मेन, सेक्रेटरी, ट्रेजरर अरे साब ये है ना ये बहुत पहुँचे हुए हैं इनकी पहुँच मंत्रालाई में बहुत है बहुत बड़े-बड़े हस्तियों के साथ उठते बैठते हैं और वो सिर्फ इतना बहुत हो गया उसका कोई अगर सवाल पूचता है जादव साब जरा अपनी कमपनी का टर्नोर तो बताओ अपने तीन साल के बैलेंस शीट्स तो दिखाओ नहीं नहीं उसकी जरूरत क्या है ये कौन बोल रहा है चेर्मेन या सेक्रेटरी अरे क्या बात है उसकी जरूरत क्या है तो पागल है क्या है तुर येडा है क्या है जादव साब इतने बड़े है उनको पास प्रोजेक्ट फैनेस तो वैसे ही आ जाएगा कोई भी देदेगा उनको प्रोजेक्ट फैनेस अरे इसको तो कोई भी फैनेस देदेगा और जादव मैं मैं लेके आऊंगा मेरे पास हमारा सर्कल में सब कुछ हो जाएगा हमारे सर्कल में हमारे सर्कल में मतलब सर आपके सर्कल में है कौन जरा बताएंगे जरा आप बोलने का कश्ट करेंगे अरे आप जानते नहीं हो पुब्लिक अरे जादा उसा बहुत बड़े हैं यह माहौल मे ये माहौल में आपका redevelopment रखड़ेगा नहीं, तो क्या होगा मुझे बताइए, कभी-कभी साथ में कॉर्परेटर आ जाएगा, या भूतपूर्वा कॉर्परेटर, आज का कॉर्परेटर है, तो बहुत बढ़िया, नहीं है तो भूतपूर्वा कॉर्परेटर भी चलेगा, बूतपूर्वा एमेल आ जाएगा, साथ में, और जैसे ही वो साथ में आ गया है, इसका वजन बढ़ गया, अरे साब, ये अपने बड़े-बड़े पॉलिटिशन्स को अपने पॉकेट में लेके गूमते हैं, अब चलो हम नाम बदल देते हैं, क्योंकि संग्वी भी हो गया, जादव भी हो गया, चलो अगरवाल बना देते हैं, या और एक पंजाबी बना देते हैं, खुराना, अरे खुराना साब तो बहुत पहुँचे ह हुए है, उनका बहुत जयजयकार होता है, आप जानते नहीं हो, वो पॉलिटिशन्स लोग, देखो देखो, हार, फूल हारते हैं, साथा एजियम है, एजियम में जैसे ही, या एजियम, Extraordinary General Body Meeting, एजियम के एजेंडा में क्या है, कि हम बिल्डर से सवाल करेंगे, कि वो कित थोड़ा सा जवाबदार ठहराने का काम करेंगे, तो जवाबदार ठहराने के लिए, आपका पूरा attitude ऐसे होना चाहिए, सब लोगों का, including Managing Committee, कि हम इसको थोड़ा छील के देखते हैं, थोड़ा छीलो इसको, कि सो, ओके, उसकी चमड़ी थोड़े निकलने दो, उसको अप साब, सिंपल मैं, आपको सिंपल सवाल लिखा रहा हूँ, किस टाइप के बहुत सिंपल सभाल है, आप यह पूच सकते हो, खुराना साब, आपके इतने बड़ी कमपनिया हैं, करेक्ट, कमपनी इसके इतने सचना सारा टरनोर होगा, करेक्ट, खुराना एइग्रोटेक और एंजिनियरिंग और खुराना एरलाइन्स और पता नहीं क्या-क्या खुराना तो साब एक काम करो ना एक तो आपकी कमपनी का एक पूरा लिस्ट दे दो आप कह रहे हो I am from group company खुराना group of companies तो आप है ना वो एक एक लिस्ट दे दो आपका कौन सा ग्रूप company है तो कम से कम अपने को पता तो चले नहीं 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 पुब्लिक हमको जानना नहीं है हम पता हमको पता है हमको पता है आप तकलिफ मत करिए यह आपकी managing committee अब यह टाइप के behavior से खत्रा है और अगर उसने बोला भी हाँ चलो मैं दे देता हूं अगले meeting में मैं दे देता हूं तो उसका follow up करने को कोई नहीं है managing committee वाला follow up नहीं करेगा अरे follow up करेंगे और उसको खराब लग गया तो हमारा building छोड़के चला जाएगा तो और अगर उसने redevelopment नहीं किया तो हाई है राइट वो देखाने को लेके जाओगे field trip के लिए लेके जाओगे अब एक काम करो आप हमको सिर्फ उसका OC लाके दिखा दो अपने 5 प्रोजेक्स कंप्लीट किये या 15 प्रोजेक्स कंप्लीट किये अब उसका OC आया होगा पहले OC लाके दिखा दो तो OC से पता चलेगा कि कंपनी का नाम क्या था फिर वो रेजिस्ट्रार अफ कंपनी में जाके देखेंगे कि वो खुराना का कंपनी है या नहीं और ये भी हम देख लेंगे कि ये कंपनी जिसमें वो काम किया है उसका OC में से रेजिस्ट्रार अफ कंपनी में से उसकी पूरे पेपर्स निकाल सकते कि ये company ने कितने साल में कितना काम किया है इसका turnover क्या था यानि वो कितने गहरे पानी में तैर सकता है ये तो अपने को पता चल जाएगा तो खुराना साब प्लीज आप OCS लिखा के लाके दिखा दो बस खतम हो गई बात नहीं नहीं वो सब under construction है अचा अचा अंडर construction है अभी तक खतम नहीं हुआ है क्या नियर completion है लेकिन खतम नहीं हुआ है अचा ठीक है चलो एक काम करते है वो सारे buildings का जो कौनसे permissions है layout permissions है न layout permissions IOD, CC, layout permissions, layout approval ठीक है वो सब लाके दिखा दो सर हम देखते हैं कि आपको CC कहा तक आया है आपका किस level तक CC आया है आपने कितना काम किया है सर आपके जो भी projects है न उसका rara number दे दो हम थोड़ा देख लेते हैं कि आप कितने अरे नहीं नहीं वो हमारा group company अरे भाई आपका group company है आप बोल रहे हो न उसका rara number दे दो एक बार हम देख तो ले वे कि क्या है आपके field trip में हम जाएंगे आपके साथ हम buildings का भ्रमन करेंगे बस में बैठके society वाले आप कोई भी building दिखा दोगे और कहोगे ये मेरा है मैंने इसमें काम किया है उसमें नाम name plate कुछ अलग भी होगा तो अगर खुराना ने आपको building दिखाया और building का नाम है amazing heights amazing heights खुराना ने बनाया या किसी और builder ने बनाया आपको तो पता चलने वाला नहीं है आपको वो secretary से मिलाएगा नहीं और अगर मिला भी दिया एक बार तो हो सकता है कि उसने secretary को थोड़े से पैसे जिब में डाल दिये एक 2000-3000-5000 रुपे जिब में डाल दिया और बोला यार तू एक काम करना इतना बोल देना कि हमारा ये building बनाया है खुराना ने और बस हो गया कुछ ज़्यादा tension नहीं है वो सवाल पूछेंगे उतना जवाब दे दे हो सकता है आप कैसे जानते हो कि उसने वो building बनाया है तो जब तक आप उसका IOD, CC, OC, correspondence ये सब नहीं देखोगे आपको पता नहीं चलेगा लेकिन ये सब पूछेगा कौन ये सवाल कौन करेगा क्योंकि society वालों को आप लोग चुप कराते है एक दूसरे को चुप कराते है जनरल पौडी वाले managing committee, office bearers तो खास चुप करवा देते हैं चड़ जाते है society वाले पे अगर उसने ऐसे कोई सवाल पूछा तो मेरा आपको आपसे एक simple सुझाओ है थोड़ी सी अपनी अक्कल को वापरो ठोक बजा के देखो इसका इस्तमाल थोड़ा कम करो मक्खन मत मारो प्लीज बिल्डर को मक्खन की जरूरत नहीं है बिल्डर को इसकी जरूरत है थोड़ा उसको रगड के देखो थोड़ा उसको ठोक बजा के देखो, ठीक है, कहीं ऐसा नहों कि बिल्डर ने आपको अपने बारे में कुछ गलत कह दिया, वो स्कैम निकला, वो एस्टेट एजेंट निकला, बिल्डर सही बिल्डर निकला भी नहीं, उसके पास बुक स्ट्रेंग्थ नहीं है, वो दलाल नि पूछा, और पबलिक को सवाल पूछने नहीं दिया, और अगर बिल्डर को थोड़ा ऐसा करके वो दिखाएगा, कि उसको खराब लगने वाला है, तो सब लोगों की फट जाती है, यह मत करो, बिल्डर आप से डरे, वैसा काम करो, ऐसा काम मत करो, कि आप बिल्डर से डरते हो, बिल्डर को आपके सोसाइटी वालों से डरना चाहिए, बिल्डर को आप से डरना चाहिए, कि आप कौन से सवाल पूछोगे, वो स्टूडेंट की तरह आपके सामने आएगा, और आप स्कूल टीचर और प्रिंसिपल बनो, ऐसे मत करो, कि बिल्डर प्रिंसिपल है, और और वो प्रिंसिपल आया हुआ है तो सब स्टूडेंट्स के जैसे आप लोग चड़ी पहन के खड़े हो गए ऐसा काम मत करो नहीं तो बाद में बहुत पच्टाना पड़ता है सोसाइटी पूरा बेघर हो जाता है और रिड़ोलप्मेंट बनता नहीं है पंदरा साल के लिए रकड़ जाता है मैं हूँ आपका दोस्त क्रिश दियो अर्बन नकसल जैहिद